विधायक जी, एक सबसे बड़ा सवाल हमारे दर्शकों का, उनका कहना है महाराजगंज जिला यानी महाराजगंज सदर विधानसभा या पूरा महाराजगंज जिला की बात कर लें, कब ट्रेन चलेगी विधायक जी? ये सपना है लोगों को, क्या ये सपना सपना ही रह जाएगा कि साकार भी होगा? जैसे धनेवा से पनेवा जो सांसद जी का गांव भी है, तो वो रास्ता बड़ा जर्जर है, और भी कुछ ऐसे गांव के नाम आए, गांव का नाम नहीं याद आ रहा है, तो उन सब पे क्यों नहीं आपकी नज़र जा रही ताकि वो सांसद जी का गांव भी है और आपका विधानसभा भी है। आपके विधानसभा में बिजली की क्या व्यवस्था है, इस पर बात करेंगे। गोरखपुर एक्सप्रेस न्यूज़ देखने वाले सभी दर्शकों को Gaon Wale Reporter का नमस्कार है। और हमारी टीम एक खास कार्यक्रम चला रही है, विधायक जी का गांव विधायक जी का शहर, जिसमें हम पूर्वांचल के तमाम विधायकों से बात कर रहे हैं और बात करके यह जानने की कोशिश कर रहे हैं कि विधायक जी ने अपने कार्यकाल में, इन साढ़े चार साल के कार्यकाल में अपने विधानसभा को कितना डेवलप किया। तो आज के हमारे खास मेहमान महाराजगंज जिले के सदर विधानसभा के विधायक जयमंगल कनौजिया जी हैं। इनसे बात करेंगे और जानेंगे कि अपने विधानसभा को कैसे डेवलप किए हैं। विधायक जी, सबसे पहले तो बहुत बहुत स्वागत है आपका।
धन्यवाद आपको।
कैसे हैं, क्या हाल चाल है?
बढ़िया। कोरोना में के नाते थोड़ा दिक्कत तो है सबको, मगर हम लोग स्वस्थ हैं, ठीक है। हमारी पत्नी बच्चों को भी कोरोना हुआ था और ऊपर वाले की कृपा से सब लोग स्वस्थ हैं, कोई दिक्कत नहीं है।
विधायक जी, जब किसी विधानसभा या किसी समाज के हित की बात होती है तो स्वास्थ्य, शिक्षा और सड़क की बात होती है। तो कोरोना काल का समय चल रहा है, सबसे पहले हम लोग स्वास्थ्य के बारे में बात कर लेते हैं। आप अपने विधानसभा वासियों के लिए उनके स्वास्थ्य को और मजबूत करने के लिए आपने इन साढ़े चार साल में क्या किया?
सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि महाराजगंज में महिला हॉस्पिटल नहीं था, जिला महिला अस्पताल नहीं था। माननीय मुख्यमंत्री जी के आशीर्वाद से और हमारे प्रयास से मैं महाराजगंज मुख्यालय पे सौ बेड का महिला चिकित्सालय उपलब्ध कराया। फिर घुघली में सौ बेड का सीएचसी निर्माण कराया, उसको चालू करा दिया और वहाँ अपने विधायक निधि से इक्यावन लाख रुपया दे करके ऑक्सीजन प्लांट की स्थापना वहाँ कार्य चल रहा है।
हाँ। अच्छा, कार्य की शुरुआत हो गई
कार्य चालू हो गया है, काम वहाँ रोज़ ओपीडी भी काम चल रहा है, वो सब कुछ हो गया। उसके बाद लक्ष्मीपुर एक डंगा में मैंने एक सीएससी पीएससी स्वीकृत कराया, वो भी लगभग हमको लगता है कि एक आध हफ्ता में उसका उद्घाटन हो जाएगा, वो भी कार्य चालू हो रहा है।
जी।
महाराजगंज में स्वास्थ्य के लेकर के हम लोग सजग हैं, हमारे प्रशासन के लोग भी सजग हैं और माननीय सांसद पंकज चौधरी जी के आशीर्वाद से हम सब लोग अच्छा काम कर रहे हैं और स्वास्थ्य के लिए भी कोई दिक्कत नहीं है।
ग्रामीण स्तर पे जब सड़क की बात होती है तो ये होता है कि गांव के लोग जब उनका रोड अच्छा रहेगा तो उनको रोजगार के लिए बेहतर होगा और उनका फ्यूचर कहीं ना कहीं और मजबूत होगा। तो सड़क स्तर पे आप अपने विधानसभा में कितनी सड़कों का जाल बिछाया है, क्या कुछ किया है विधायक जी, जरा बताएं।
सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि दो दो अक्टूबर उन्नीस सौ नवासी में महाराजगंज जनपद का स्थापना हुआ था, ये जनपद बना था।
जी।
उसके बाद से महाराजगंज की जो मेन सड़कें हैं वो लगता ही नहीं था कि हम मुख्यालय पे हैं। और आदरणीय सांसद जी के प्रयास से आज महाराजगंज मुख्यालय की सड़कें एन एच आप देखेंगे तो आप जो हमको, मैं तो दावे के साथ कर सकता हूं कि जो दस साल पहले महाराजगंज से गया होगा और आएगा तो भूल जाएगा अपना घर जाने के लिए। इतनी अच्छी सड़कें, रोड लाइट, महाराजगंज से निचलौल इतना खराब सड़क था कि लोग चल नहीं पाते थे, उसको हमने निर्माण कराया, चल रहा है। महा शिकारपुर से घुगली, उसको हमने कराया माननीय मुख्यमंत्री जी के प्रयास से, वो भी कार्य हो गया, काम चल पूर्ण हो गया। महाराजगंज से फरेंदा, जो कह लीजिए कि जो भी महाराजगंज की मुख्य सड़कें हैं लगभग लगभग पूर्ण हो चुका है। महाराजगंज से चौक, महाराज जी के आशीर्वाद से वो भी बन गया, बहुत ख़राब सड़क था। इसके बाद ग्रामीण में लगभग हमको लगता है कि हमने 25 से 30 करोड़ से ऊपर का काम, जो अन्य गांवों से शहरों को जोड़ने वाली मेन सड़कों से जोड़ने वाला सारा काम, उसके बाद अभी भी प्रस्ताव मेरा है और काम भी चल रहा है। कह लिया जाए कि सड़क के मामले में हम पूर्ण रूप से अब ठीक हो गए हैं और सड़क हमारा लगभग लगभग हमारे विधानसभा में ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है।
विधायक जी, हमारे तमाम व्यूवर का कमेंट भी आया था ताकि कल हम लाइव थे तो कुछ आपके विधानसभा के व्यूवर का कहना है जैसे धनेवा से पनेवा जो सांसद जी का गांव भी है तो वो रास्ता बड़ा जर्जर है, और भी कुछ ऐसे गांव के नाम आए, गांव का नाम नहीं याद आ रहा है, तो उन सब पे क्यों नहीं आपकी नज़र जा रही ताकि वो सांसद जी का गांव भी है और आपका विधानसभा भी है?
मैं आपको बता दूं कि जो भी लोग कहें उस लगता उनको दिखाई ही नहीं दिया सड़क। पनेवा में जाने के लिए एक भी सड़क नहीं था और आज तीन सड़क, मैं दावे के साथ कह सकता हूं कि पनेवा से तीन सड़क पनेवा में जाने के लिए रास्ता बन गया है।
अच्छा।
सोनरा से लेकर के आप आएंगे जेल के रास्ते हुए एकदम नवोदय विद्यालय के पास, फिर मेन रोड से पनेवा का रोड बना है, गवड़ुआ की नहर जो जाती पनेवा होकर के वो पीछ हो गया। तीन तीन सड़क मैंने पनेवा को दिया है। और सबसे बड़ी समस्या जो पनेवा में था कि पनेवा गांव के पहले एक पोखरी था, वहाँ बरसात में रास्ता ही बंद हो जाता था, कोई आ जा नहीं सकता था। आप जाके मौके पे देख सकते हैं कि वहाँ फर्स्ट क्लास की सीसी रोड बढ़िया बन के तैयार है, कहीं किसी को दिक्कत अब नहीं है।
कोरोना काल चल रहा है, स्कूल कॉलेज बंद है, लेकिन हमारा जानना ये हक है कि शिक्षा स्तर पे हमारे विधायक जी ने महाराजगंज विधानसभा के लोगों के लिए क्या किया है, क्या कुछ नया किया है?
महाराजगंज मेरे विधानसभा में पुरैना में आईटीआई कॉलेज महाराजगंज में बन गया, पढ़ाई चालू हो रहा है, हो गया है। और महाराजगंज में हम लोगों के प्रयास से काफ़ी प्राइवेट स्कूल हैं, जो आईटीएम है, एक बालाजी है, घुगली में कई विद्यालय, इस तरह से बहुत से विद्यालय खुले हैं।
जी।
और शिक्षा के मामले में महाराजगंज, हम तो नहीं कह सकते कि हम Gorakhpur यूनिवर्सिटी यहाँ हो गया, ये नहीं कह सकते हैं। और आने वाले दिनों में महाराजगंज और भी आगे जाएगा शिक्षा क्षेत्र में, कहीं पीछे नहीं है।
विधायक जी, कोरोना काल का समय चल रहा है और केंद्र की सरकार ने तमाम जो आ, लोकल स्तर के लोग हैं, जो गरीब हैं, उनको राशन प्रणाली द्वारा राशन दिया जा रहा है। एक सवाल, एक कमेंट तमाम सारे लोगों का कि जो कोटेदार हैं कहीं ना कहीं अनियमितता बरत रहे हैं, मनमानी कर रहे हैं, जिनका चार यूनिट है उनको कम दिया जा रहा है, ये बड़ी दिक्कत है। आपके विधानसभा में इस स्तर की जो भी दिक्कतें आ रहे हैं आप उसको कैसे सॉल्व कर रहे हैं विधायक जी?
मैं तो बधाई देना चाहता हूँ प्रधानमंत्री को, मुख्यमंत्री को, जो हमारे कोरोना काल में हमारे श्रमिक जो अपना गांव धाम छोड़ करके अपने गांव आ गए, गांव में भी कोई काम नहीं है, कोई भूखा मरे न, कोई भूखा सोए न, इस मिशन को लेकर के हम, हमारी सरकार, प्रदेश की सरकार, केंद्र की सरकार, नवंबर तक, पिछले आठ महीना हमने राशन दिया, इधर तीन महीना दिया, फिर इसको बढ़ा करके हमने नवंबर तक कर दिया। रही कोटेदारों की सवाल, तो मैं आप सबसे आग्रह करता हूं कि जो भी हमारे कार्ड धारक है, कहीं कोई शिकायत मिलता है मेरे नंबर पे बताइए, कड़ी से कड़ी किसी भी कोटेदार को बख्शा नहीं जाएगा। ये सरकार की योजना है, सरकार गरीबों की योजना है, इनके हक पे कोई डाका नहीं डालेगा और जो भी कोटेदार इसमें पाया जाएगा उसकी कोटा को निरस्त कराया जाएगा।
आपके विधानसभा में बिजली की क्या व्यवस्था है, इस पर बात करेंगे। उससे पहले कुछ गांवों से तमाम लोगों का यह कहना है कि बिजली के जो तार हैं वो पुराने हो गए हैं, अपने आप दिन में कभी आग लग जाता है, कभी ट्रांसफार्मर जल जाता है, तो बिजली की क्या व्यवस्था है, विधानसभा को कैसे मजबूत कर रहे हैं, अपने विधानसभा वासियों को कैसे बिजली दे रहे हैं विधायक जी?
पहले तो मैं आपको बता दूं कि महाराजगंज ये पहली बार है देश में प्रदेश की सरकार, दोनों सरकारें मिलकर के महाराजगंज का सबसे बड़ा ग्राम सभा चेहरी है, बागापार है, जहां एक टोला, बावन टोले में केवल एक टोले पे बिजली था। हमारी सरकार ने चेहरी जैसे गांव को संपूर्ण रूप से हर घर को बिजली हमने दिया और पूर्ण कर दिया। बागापार में कहीं कोई कह नहीं सकता है कि ट्रांसफार्मर की कमी है, बिजली की कमी है। हाँ, आंधी पानी आता है तो थोड़ा डिस्टर्ब होता है, वो तो नेचुरल, हम उसको कुछ कह नहीं पाएंगे। और रही जर्जर तार की, तो हमारी सरकार ने एक योजना चलाया, चल भी रहा काम। जो भी गांव में जर्जर तार, जर्जर पोल है, सबको नवंबर दिसंबर तक का सरकार का टारगेट है। और हम जो कहते हैं वो करके भी दिखाते हैं। अन्य सरकारों की तरह नहीं कि चुनाव आएगा तो घोषणा करेंगे उसके बाद भूल जाएंगे। हमने जो कहा वो करके दिखाया। नवंबर से दिसंबर तक जितनी भी गांव में जर्जर तार पोल है सब बदल दिए जाएंगे, निश्चित रूप से बदलेगा।
विधायक जी, एक सबसे बड़ा सवाल हमारे दर्शकों का, उनका कहना है महाराजगंज जिला यानी महाराजगंज सदर विधानसभा या पूरा महाराजगंज जिला की बात कर लें, कब ट्रेन चलेगी विधायक जी? ये सपना है लोगों को, क्या ये सपना सपना ही रह जाएगा कि साकार भी होगा?
महाराजगंज में जो कहते हैं ट्रेन नहीं, वो गलत बोलते हैं। महाराजगंज में ट्रेन तो है ही है, घुघली, सिसवा, फरेंदा, नौतनवा,
जिला मुख्यालय की हम बात कर रहे हैं जी, ताकि आप सदर के विधानसभा है
हाँ, जिला मुख्यालय पे माननीय सांसद माननीय सांसद जी ने प्रयास किया था।
जी।
ज़मीन एक्वायर करने में आप जानते हैं कि किसानों का आंदोलन चल रहा है, हम उसमें बहुत आगे भी निकल चुके हैं और निश्चित रूप से आएगा।
जी।
माननीय सांसद जी का हमारे प्रयास है और आएगा ही आएगा। ये ऊपर से हमारी सरकारों से आश्वासन मिला है और हमारे यहाँ महाराजगंज मुख्यालय पे ट्रेन आएगा। ये एक थोड़ा छोटा चीज़ नहीं, बड़ा चीज़ है, इसमें प्रयास करना पड़ेगा, आएगा, समय लगेगा इसमें।
कोरोना काल का दूसरा लहर चल रहा है सर, लगातार लोगों की जान जा रही है, तमाम समाजसेवी संस्थाएं लोगों की मदद कर रही हैं। हमारा ये जानना हक है कि हमारे विधायक जी ने अपने विधानसभा के लोगों के लिए अपनी तरफ से क्या मदद किया, ये एक बड़ा सवाल है, जरा बताएं।
पिछले कोरोना काल जब शुरुआत हुआ था उस समय लगभग 10 से पंद्रह हज़ार तक हमने मास्क बांटा, सैनिटाइज बांटा, लोगों की व्यवस्था की खाने पीने की, कम्युनिटी किचन का व्यवस्था नगर में चला, पूरा भोजन, कोई भूखा पेट सोया न, कोई भूखा पेट मरे नहीं, इस नारे के साथ हमने काम किया है। और कोरोना में जब सारी पार्टियां अपने घर में सोई थी तो भारतीय जनता पार्टी का एक एक कार्यकर्ता गांव में से लेकर सड़क तक का, सारे हमारे मजदूरों का जो बाहर से पैदल आ रहे थे उनकी सेवा करने के लिए, जो भी कोरोना से ग्रसित थे उनकी सेवा करने के लिए केवल एक पार्टी के नेता थे, कार्यकर्ता थे, केवल भारतीय जनता पार्टी। बाकी सपा बसपा के किसी ने कोई बता दे कि कोई सड़क पे आया था क्या बसपा चाहे सपा कांग्रेस के लोग, केवल भाजपा ही है। सेवा ही हमारा मिशन है, सेवा ही मेरा कार्य है, इसके तहत हमने काम किया है और आगे भी हम करते रहेंगे।
आने वाले समय में 2022 में विधानसभा के चुनाव होंगे और तमाम नेता तैयारियों में लग गए हैं। विधायक जी, आप अपने क्षेत्र की जनता को कितना संतुष्ट कर पाए हैं, जरा बताएं।
मैं तो एक चीज़ भूल गया आपको बताना कि महाराजगंज में 1907 का रोडवेज बना था, जर्जर हाल में था, कभी भी ढह सकता था। मैं छः करोड़ अस्सी लाख रुपया स्वीकृत करा दिया। हमको लगता कि 10 से 15 से 20 दिन में वो शिलान्यास माननीय सांसद जी और हम उसका शिलान्यास करेंगे और हाईटेक रोडवेज स्टेशन बनेगा महाराजगंज में। और रहा महाराजगंज में चार साल पाँच साल में हम ये नहीं कह सकते कि पूरा हमने बदल दिया महाराजगंज को। इस देश में सत्तर साल तक कांग्रेस के लोगों ने राज किया है, भाजपा तो पूर्ण रूप से अभी चार साल हुआ हमको सरकार में आए हुए, तो सत्तर साल का गड्ढा चार साल में भर नहीं सकता है। आने वाले दिनों में प्रयास हम कर रहे हैं कि हमारी जनता, हमारे लोग, हमारे कार्यकर्ता सब संतुष्ट हो, ठीक से रहे, समाज हमारा ठीक से रहे, कहीं कोई दिक्कत ना हो। इसमें भारतीय जनता पार्टी विश्वास करती है और कार्य कर रही है।
पिताजी बहुत बहुत धन्यवाद, आपने हमारे सवालों को बड़े बेबाकी से जवाब दिया। तो आप सब देख रहे थे हमारा खास कार्यक्रम विधायक जी का गांव विधायक जी का शहर, और आज के हमारे खास मेहमान जयमंगल कनौजिया जी, जो महाराजगंज जनपद के सदर विधानसभा से विधायक हैं। मेरे कैमरे के पीछे रणजीत, मेरा नाम विष्णु प्रभाकर। नमस्कार।